महा काटून टीवी आँ, मर गई रहे, इस कश्ट से तो अच्छा है, प्रभू हमें उठा लो, इतना दर्द हो रहा है कि जान निकली जा रही है, आई मा मैंने घाव सूखने और दर्द कम करने की दवा दे दी है, लेकिन आप जल्दी ही खून लेकर आईए, मरीज की हालत बिगड रही है, उसके शरीर में खून की कमी है आप मेरा खून निकाल लीजिए, लेकिन मेरी पत्नी को बचा लीजिए ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ दोक्टर साहा, जल्दी से कोई दवा दे दीजिए, मैं दर्द से मरी जा रही हूँ मैंने दवा दे दी है, लेकिन आपके शरीर में खून की कमी है, इसलिए घाव ठीक होने में समय लग रहा है ए प्रभू, और कितना कश्ट देंगे आप, ना जाने ये कौन सी बिमारी है इन घाव के दर्द से मेरी तो जान ही निकली जा रही है, आए, आए, आए भाई कोई दवा दे दो, जिससे तुरंत राहत मिल जाए आपको जरूरत की सभी दवाएं दे दी हैं, और अब आपको खून की सक्त जरूरत है आपके रिष्टेदर खून लेने गए तो हैं, लेकिन अभी तक लोट कर नहीं आए माया को अस्पताल में भरती हुए दो दिन हो गए, लेकिन उसकी तबियत अभी तक ठीक नहीं हुई है डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि उसके शरीर से सारा खून बाहर निकल रहा है रह मैं था तीन दिनों से खून का इंतजाम करकर के परेशान हो गया लेकिन फिर भी जरूरत पूरी नहीं हुई पतनी और बच्चे दोनों के लिए खून का इंतजाम करना पड़ रहा है रह बताओ के करूं यार कुछ समझ नहीं आ रहा अरे माधव इतना घबराया हुआ काई लग रहा है का बात होगी सब ठीक तो है न भाई के लिए जल्दी से खून का इंतजाम करना है उसकी हालत बहुत खराब है काई घबरारो है? खून का इंतजाम मैं कर दूंगो बहुत ही अजीब बिमारी है ऐसा लगता है कि घाव से शरीर का सारा खून निकल जाता है लेकिन खून तो शरीर से बाहर निकले ही ना है लगता है वो अंदर ही सूख जावे है सच बोल रहा हूँ अभी अस्पताल से ही आ रहा हूँ और और वहां के डॉक्टरों ने बताया कि ऐसी बिमारी पहले कभी नहीं हुई डॉक्टरों ने जल्दी से इस बिमारी का कोई इलाज ढूनना चाहिए अरे भोला को क्या हो गया वो इतना उदास क्यूं है बंदा ने अस्पताल में दम दोड़ दिया ये तो बहुत ही बुरी खबर है अब तो मुझे और भी डर लगने लगा है गाउं के कई लोग अस्पताल में भरती है और उनकी तबियत बिगरती ही जा रही है पतो ना है गाम में जे कौन सी आफ़त भैगई गाउं में हाँ दिन किसी ना किसी की मौत हो रही है अरे ये डाक्टर भी ना ठीक से इलाज ही नहीं कर रहे है देखो ना कितनी गंभीर बिमारी है लेकिन इन डाक्टरों को कोई परवा ही नहीं देखिए आप लोग शांत हो जाईए हम लोग रोगियों को बचाने का पूरा प्रयास कर रहे हैं लेकिन मरीजों में खून की कमी के कारण उनका इलाज करना मुश्किल हो रहा है हम लोग खून की कमी नहीं होने देंगे लेकिन आप लोग ठीक से इलाज तो कीजिए हम इलाज में कोई कमी नहीं रख रहे हैं लेकिन हमें इस बीमारी का पता नहीं चल पा रहा है इस बीमारी में सबसे बड़ी समस्या ये है कि शरीर का खून निकल जाता है ये कैसे हो रहा है हम लोगों को अभी तक पता नहीं चल पा रहा लेकिन मैंने मरीज की शरीज से खून निकलते हुए नहीं देखा अरे मेरे कहने का मतलब है शरीर में खून बहुत कम हो जाता है उच्छो मैंने अपनी पत्नी को बचाने के लिए सारे उपाय किये फिर भी उसे बचा नहीं पाया मैंने भी माया को बचाने के लिए काफी कुछ किया है अब तो मैं काली मा के शरण में जाऊंगा हाँ, अब देवी मा ही मेरा आसरा है भाइ, मैंने भी सारे उपाय आजमा लिये अब मुझे भी देवी मा पर ही विश्वास है हाँ, वो ही कुछ करेंगी भक्साहा मंगलाय कालीदवैय नमा मंगलाय नमा तनुहरी हे माता रानी हम गाउं वालों की विंति सुन लो आप लोग दिन से अभी तक यहीं बैठे भजन कर रहे हैं जी पंडी जी अब हम लोगों का सहारा सिर्फ देवी मा है गाउं में विपत्ती आ गई है हर परिवार से किसी ना किसी सदस्य की उस ला इलाज बिमारी से मौत हो रही है अब हम लोगों को देवी मा पर ही भरोसा है अगर देवी मा चाहेगी तो सारे दुखदर्दे दूर हो जाएंगे लेकिन अब रात हो गई है और रात को इस मंदिर में रहना ठीक नहीं होगा पंडी जी अब जब तक गाउं वाले ठीक नहीं हो जाते हम लोग इस मंदिर से नहीं जाएंगे अब मैं जा रहा हूँ अब आप लोग भी अपने घर चले जाएंगे जै मा काली हम गाउंवालों की रक्षा करो गाउंवालों मंदिर में छुपकर पूजा कर रहे हो तुम्हारे गाउं के लोगों का खून बहुत ही मीठा और स्वादिश्ट है ये मुझे बहुत अच्छा लगता है मैं जब तक तुम सब लोगों का खून नहीं पी लेती तब तक इस गाउं को छोड़ कर नहीं जाने वाली क्या तु ही गाउंवालों को परिशान कर रही है मैं परिशान नहीं करती रात मैं बस सब का खून पीती हूँ गाउंवालों एक एक करके मंदिर से बहार निकलो तुम्हें बता है बुरे कर्मों का फल हमेशा बुरा ही होता है मुझे फल की चिंता नहीं मुझे तो खून की चिंता है हाहा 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 है यह क्या मा मार रहे हूं है माता रानी आपने हम सब के जान बचा ली हम लोग कसम कहते हैं कि हर रोज आपकी पूजा करेंगी अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हूं तो इन्हें लाइक करें चैनल सब्सक्राइब करें और हमारे कार्टून शोस सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकन दबारन ना भूलें